Rahul Gandhi की वजह से Congress एक बार फिर बैकफुट पर आ गई है। Rahul Gandhi ने एक बार फिर Congress को फंसा दिया है। दर्शकों, Rahul Gandhi नेता प्रतिपक्ष बन गए हैं। अब वो एक माननीय सांसद नहीं है, बल्कि अब वो एक संवैधानिक पद पर है। नेता प्रतिपक्ष से उम्मीद की जाती है कि वो संसदीय गरिमा और मर्यादा का ख्याल रखेंगे, लेकिन Rahul Gandhi ने नेता प्रतिपक्ष के तौर पर जो भाषण दिया वो नेता प्रतिपक्ष के पद की शुचिता, मर्यादा और सम्मान को खंडित करता है। नेता प्रतिपक्ष पर उम्मीद की जाती है कि वो सरकार को आईना और विपक्ष का विजन देश के सामने रखेंगे कि कैसे विपक्ष देश को आगे बढ़ाने के लिए सत्ता पक्ष के साथ सार्थक भूमिका निभाने की बात कहेंगे। लेकिन Rahul Gandhi की अपरिपक्वता और आत्ममुग्धता ने भी प्रतिपक्ष के पद की प्रतिष्ठा को तार-तार कर दिया है। लेकिन अब इस पूरे मामले पर PM Modi ने भी एनडीए के सांसदों के सामने अपने मन की बात कही और क्या कुछ कहा PM Modi ने अपने सांसदों से, बताते हैं आपको। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने सदन की कार्यवाही से पहले एनडीए संसदीय दल की बैठक में शामिल हुए। पीएम ने अपने गठबंधन के साथियों को कई मंत्र दिए। PM Modi ने अपने सांसदों से पीएम संग्रहालय जाने की अपील की है। Modi ने कहा कि सदन में सभी से अच्छे आचरण की अपेक्षा की जाती है। Modi ने कहा कि देश सेवा हमारे लिए प्रथम है। इसके अलावा PM Modi ने Rahul Gandhi के सदन में दिए गए भाषण को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि उनकी भाषा ठीक नहीं थी। बैठक के बाद Kiran Rijiju ने बैठक के बारे में विस्तार से जानकारी दी। एनडीए संसदीय दल की बैठक पर केंद्रीय मंत्री Kiran Rijiju ने कहा कि आज राष्ट्रपति अभिभाषण पर चर्चा हुई। प्रधानमंत्री ने कहा कि सभी सांसद सदन में देश के लिए आए हुए हैं, देश सेवा हमारे लिए प्रथम है। सांसद के आचरण के बारे में पीएम ने मार्गदर्शन दिया। सदन के नियम को हम पूर्ण रूप से अपनाएं। PM Modi ने बहुत अच्छा मार्गदर्शन दिया है और एनडीए का एकजुट में काम करने का स्वरूप आज देखने को मिला है। और PM Modi को मैं धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने सभी को आज मार्गदर्शन दिया और सभी नेताओं को भी धन्यवाद देता हूं कि वे बैठक में शामिल हुए। PM Modi ने बैठक में Rahul Gandhi के सोमवार को संसद में दिए भाषण का भी जिक्र किया। Kiran Rijiju ने बैठक के बाद बताया कि PM Modi ने एनडीए सांसदों से कहा है कि Rahul Gandhi की भाषा ठीक नहीं थी, हमें संसद में वैसा बर्ताव नहीं करना है, हमें संसदीय आचरण का ध्यान रखना है। बता दें कि Rahul Gandhi के हिंदू संबंधी विवादित टिप्पणी सहित कई आपत्तिजनक बातों को सदन की कार्यवाही से हटा दिया गया है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।